मीठे बाबा हमें कहते हैं कि तुम त्रिकालदर्शी की सीट पर सेट हो जाओ। तो पहली बात आज जो उसमें समझ आई वो ये कि हम वो बच्चे हैं जो जानते हैं कि अब अनेक बातें आनी हैं, स्व के द्वारा, अन्य के द्वारा, प्रकृति के द्वारा, हर प्रकार से अनेक बातें अभी आनी हैं, ये हम जानते हैं। जानते हैं हाँ कि दुनिया वालों की तरह हम भी सोचते हैं कि कुछ विपदा नहीं आनी चाहिए, कोई विपरीत बात नहीं होनी चाहिए, सब कुछ हम जैसा प्लान करते हैं वैसा होना चाहिए, हम जैसा चाहते हैं वैसा होना चाहिए। ऐसे अज्ञानी चलते हैं। हम बच्चों को बाबा ने क्या समझाया है कि हम पर तिरसठ जन्मों के विकर्मों का बोझ है, तो वो विकर्म जो है अनेक प्रकार की परिस्थितियों के रूप में प्रत्यक्ष होते हैं, है ना। और उन परिस्थितियों में हम सबसे पहले क्या करते हैं, दुनिया में एक चलन है, जब भी कोई बात होती है तो सबसे पहले क्या क्यों में पड़ जाते हैं, है ना। दुनिया में क्या करते हैं, क्या क्यों में पड़ जाते हैं। लेकिन हम त्रिकालदर्शी आत्माएं हैं। हमें बाबा ने हमारे आदि मध्य अंत का परिचय दिया है। हम बाप को भी जानते हैं, अपने आदि मध्य अंत को भी जानते हैं। तो उस आधार से हम ये समझते हैं कि अभी अनेक प्रकार की बातें आ रही हैं और आनी हैं, और ये नॉर्मल है, ऐसा होना ही है। इसीलिए हम किसी भी बात को देखकर आश्चर्य का मार्क नहीं लगाते, है ना, एक्सक्लेमेशन मार्क कि ये कैसे हो गया, ये तो नहीं होना चाहिए, ये तो बहुत बड़ी बात है, ये क्यों हो गया, इस प्रकार के प्रश्न हम नहीं पूछते, क्योंकि हमें ये राज मालूम है कि तिरसठ जन्मों के हिसाब किताब जब हैं तो वो अनेक रूपों से अलग-अलग समय पर आते रहेंगे। और जो मेरा अनुभव है, मुझे ऐसा लगता है कि जब भी कोई बात होती है तो वो बात इतनी बड़ी नहीं होती। हर बात जो हमारे सम्मुख आती है उस बात को पार करने की हमारे पास शक्ति होती है। किसके पास? हम बच्चों के पास। क्यों? क्योंकि हमारा बाप बात से बड़ा है। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है कि हम ये याद रखें कि मुझे बाप को याद करना है, बात को नहीं। लेकिन अगर मेरे अंदर ये पहले से ये प्रिपरेशन नहीं है, अंदर की अवस्था मेरी इतनी तैयार नहीं है कि बातें तो आएंगी ही, और हम ये सोच कर चल रहे हैं कि कोई बातें नहीं आएंगी और नहीं आनी चाहिए, तो मुझे ऐसा लगता है कि हम इतने शौक में चले जाते हैं जब कोई बात होती है कि हम बाप को देख ही नहीं पाते, सिर्फ बात को देखते हैं, है ना। और जीवन की सबसे बड़ी समस्या ये नहीं है कि हमारे पास सल्यूशन नहीं है, लेकिन हम प्रॉब्लम को इतना देखते हैं कि हमारा सल्यूशन की तरफ ध्यान ही नहीं जाता। ये ये बड़ी बात है। आप मानते हैं इस बात को, है ना, कि हम जब भी कोई बात आती है हम इतना शॉक्ड और सरप्राइज्ड होते हैं, हम उसमें इतना राइट रॉन्ग या ऐसा कैसे हो गया, ये तो हो नहीं सकता, होना नहीं चाहिए, ये तो बहुत बड़ी बात है, इतना क्या क्यों में जाते हैं कि वो जो हमारी अवस्था है उसे क्या क्यों से बहुत हिल जाती है, है ना। मुझे याद है एक माता मुझे एक बार बहुत अच्छा अपने जीवन का अनुभव सुना रही थी। तो वो मुझे कहती कि मेरे जीवन में ना, वो कहती मुझे आपने दीदी एक स्टोरी पढ़ी है इंग्लिश में, चैप्टर ऑफ एक्सीडेंट्स, मुझे नहीं पता आप लोगों में से कितनों ने सुनी होगी। तो चैप्टर ऑफ एक्सीडेंट्स किसी की लिखी हुई कहानी है। तो उस कहानी में क्या होता है, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद कुछ ना कुछ दुर्घटना होती जाती है, है ना। तो एक्सीडेंट्स के जैसे लड़ी लगी हुई है। तो वो कहती कि मेरी जीवन कहानी कुछ ऐसी ही है, है ना। बचपन से लेकर वो कहती पहले पिताजी ने शरीर छोड़ दिया, फिर माँ ने शरीर छोड़ दिया, फिर भाई को लकवा मार गया, फिर ये हुआ, फिर वो हुआ। तो ऐसे करके वो सारी जो अपनी कहानी सुनाती। तो जब वो आई थी तो उसके शरीर की आयु लगभग forty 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 two forty forty two around होगी। तो मुझे कहती कि अभी तक थर्टी सिक्स की एज तक रुकी ही नहीं बातें, एक के बाद एक के बाद एक के बाद कुछ ना कुछ होता ही चला गया।
तो मुझे कहती कि, और मैं बहुत हर बार कोई बात आती तो मैं बहुत टूट जाती, है ना। लेकिन थर्टी सिक्स के बाद, थर्टी सिक्स की एज के बाद थोड़ा ठीक हो गया। तो मैंने कहा क्या ठीक हो गया, बातें आनी बंद हो गई? कहती नहीं नहीं, बातें तो मेरी तो जीवन कहानी ऐसी लिखी हुई है <laughs> तो बातें तो अभी भी आ रही हैं। लेकिन थर्टी सिक्स के बाद मुझे समझ आ गया कि छत्तीस साल से एक के बाद एक बात आती है, फिर हर बार मैं सोचती हूँ अभी कुछ नहीं आएगा, अभी सब ठीक होगा, अभी सब ठीक होगा। और जब भी फिर कोई बात आती है मैं इतनी परेशान होती हूँ। तो फिर मुझे एक बात समझ में आई, ये नहीं सोचना है अभी सब ठीक होगा। <laughs> तो उसके बाद मैंने ये सोचना बंद कर दिया। मैंने कहा अब जो है सो है, होता रहे, कोई बात नहीं, जब इतनी बातें पार की है तो ये भी कर लेंगे। तो फिर उसके बाद जब वो आई थी तो फिर मैंने उसको कोर्स कराया और वो कहती कि ये तो बाबा आप लोगों को समझा रहे हैं, लेकिन मैंने तो अपने अनुभव से सीख लिया फाइनली कि बातें आती रहेंगी और इनका कुछ नहीं है, <laughs> इनका कोई सिर पैर नहीं है, आप कितना भी अवॉइड करो, एक बात ख़त्म होती है दूसरी आ ही जाती है। तो मैंने इस बात के साथ अपनी जैसे रिलेशनशिप ठीक कर ली, मैंने अपनी पीस बना ली। तो बाबा हमें ज्ञान के आधार से कहते हैं कि तिरसठ जन्मों के जितने भी कर्मों के हिसाब किताब है ना, वो अभी आएंगे। इसीलिए अब आप विचार करो, अगर तिरसठ जन्मों के जितने भी रहे सहे हिसाब किताब हैं सब एक ही जन्म में आने हैं, तो एक जन्म में कितनी बातें आएंगी? बहुत सारी बातें आएंगी ना। तो बाबा हमें कहते हैं इसीलिए ये बातें जान कर रखो कि ये सारी बातें आएंगी और आनी हैं, चाहे स्व के द्वारा, अन्य के द्वारा, प्रकृति के द्वारा, ये बातें आना संगम युग में बहुत नॉर्मल, बहुत नेचुरल है। इसके अलावा तो कोई और सीन नॉर्मल नेचुरल है ही नहीं। तो इस बात को सबसे पहले समझ कर रखो, क्योंकि ये जो एक्सपेक्टेशन होती है ना कि कोई भी बात जिसको हम विपरीत या समस्या कहते हैं वो नहीं होनी चाहिए, वो एक्सपेक्टेशन हमें बहुत धोखा दे रही है। और बार-बार कितनी भी हम अनुभवी बन जाते हैं कि बातें तो आती हैं, लेकिन फिर भी हम वो एक्सपेक्टेशन रखते हैं। क्यों रखते हैं? क्योंकि बुद्धि में वो बात भरी हुई है कि यही पॉजिटिव थॉट है कि बात आएगी नहीं, है ना। लेकिन बाबा कहते हैं पॉजिटिव थॉट ये नहीं है कि अब और बातें नहीं आएंगी। पॉजिटिव थॉट क्या है कि बातें कितनी भी आए मेरा बाप उससे बड़ा है। <laughs> ये है पॉजिटिव थॉट। तो ये पहली बात। फिर इसमें एक बात और समझनी है हमें कि जब हम तैयार होते हैं ना किसी भी चीज़ के लिए तो वो बात हमें छोटी लगती है। तो जब हमें ये मालूम है कि हम इतनी सारी बातें तिरसठ जन्मों के हिसाब किताब सामने आने ही हैं, तो हमें सिर्फ ये नहीं कहना है बस आने दो, अब वो आएंगी तो हमें उनको पार भी करना है, तो हमें तैयारी भी करनी है। आप देखो, एक बार मैंने ना एक शो देखा था जिसमें एक, एक जो बहन थी वो ऐसे लेट गई और उसके ऊपर से ट्रक पार हुआ, धीरे धीरे वो ट्रक को बॉडी से पार किया और इतना बड़ा ट्रक और उसका बोझ उसकी बॉडी ने सहा। तो मैंने किसी को पूछा ये पॉसिबल कैसे है, तो कहते क्योंकि वो मेंटली रेडी है। <laughs> ये ट्रक एक्सीडेंट की तरह नहीं आ रहा, ये तो वो मेंटली रेडी है ना कि ये अभी पार होगा, तो वो मेंटल स्ट्रेंथ से वो बॉडी उस बात को सह लेती है। तो आप सोचो कि कोई भी बात के लिए अगर हम तैयार हैं, हम आत्मा स्पिरिचुअली मेंटली अगर हम रेडी हैं, तो वो बात कुछ भी नहीं है। और अगर हम उस बात के लिए तैयार नहीं हैं, अगर हम अभी तक इस भ्रम में रहते हैं कि हम तो बाबा को याद कर रहे हैं, बातें ही नहीं आएंगी, कोई बात होगी ही नहीं, तो फिर हर बात जब आती है तो वो हमें बिल्कुल तोड़ देती, हिला देती है, क्योंकि हम मेंटली रेडी नहीं होते। तो ये बात है। मैं आपको अपने अनुभव से भी बताती हूँ। एक बार एक बहुत बड़ी बात आई जो दुनिया के हिसाब से बहुत बड़ी बात होती है, लेकिन मुझे थोड़ा-थोड़ा, आ, ये जैसे बाबा का ज्ञान सुनते सुनते उस समय ये समझ आ गया था कि बात तो कोई भी आ सकती है। तो मैं बहुत योग तपस्या करती थी और उस समय पर मेरा आठ घंटे के ऊपर का योग का चार्ट था। तो जब वो बात आई ना, तो वैसे तो बहुत बड़ी थी, तूफान भी बहुत मचा, लेकिन मुझे लगा कि ठीक है, बड़ी है लेकिन बेरेबल है <laughs> और उस हिसाब से वो बात को पार होते होने में भी टाइम लगता है। तीन चार महीने बात रही, लेकिन वो बात जाते जाते उतनी शक्ति थी आत्मा में कि उसका कोई शौक या कोई सदमा या कोई ट्रॉमा कुछ भी नहीं हुआ। तो बाबा हमें ये बात समझाते हैं कि त्रिकालदर्शी माना हमें मालूम है और हम मेंटली रेडी हैं कि तिरसठ जन्मों के विकर्म सामने आएंगे, और उन बातों में हमें ये नहीं पूछना है ये क्या आ गया, क्यों आ गया, हमने अभी तो कुछ किया भी नहीं तो भी आ गया, या ये गलत है, अनफेयर है, इनको तो ऐसा नहीं करना चाहिए। तो ये सारी बातें जब हम कहते हैं ना तो हम अपने आप को सिर्फ तंग करते हैं। लेकिन अगर तिरसठ जन्मों के विकर्म हैं तो आपको कोई चिट्ठी लेके थोड़े आएंगे कि आपने इस जन्म में ये किया था तो ये आ रहा है, ऐसा नहीं आएंगे, <laughs> वो तो आते चले जाते हैं। तो ज्ञान से हमें समझना है। दूसरी बात बाबा हमें जो समझाते हैं वर्तमान के लिए, वर्तमान में हम संगम युगी ब्राह्मण हैं और संगम युगी ब्राह्मण माना मास्टर सर्वशक्तिवान है ना। दुनिया में एक कहानी सुनाते हैं, प्रश्न के रूप में हमेशा पूछी जाती है कि एक बुरी बात है और एक अच्छी बात है, दोनों दरवाजे पर खड़े हैं और मनुष्य को पूछते हैं कौन हम में से दोनों में से कौन अंदर आए <laughs> है ना। तो वो जो मनुष्य है वो कहता है कि बुरी बात पहले अंदर आ जाओ, क्योंकि अभी तो मेरे में ताकत है, पता नहीं कल हो ना हो, तो आज मैं तुम्हें पार कर लूँ, आज मैं तुम्हारा सामना कर लूँ। तो बाबा हमें कहते हैं पूरे कल्प में हम आत्मा सबसे ज़्यादा गुण स्वरूप, शक्ति स्वरूप, ज्ञान स्वरूप किस समय होते? इस समय, क्योंकि हम अभी ईश्वरीय संतान हैं और बाबा हमारी झोली में ज्ञान गुण शक्तियों के वर्षे की जैसे बिल्कुल ही ना झोली भरपूर कर रहे हैं। तो ऐसे समय पर हम आत्मा मास्टर सर्वशक्तिवान हैं, मास्टर गुणों के सागर हैं, मास्टर ज्ञान के सागर हैं। इससे ज़्यादा शक्तिशाली अवस्था आत्मा की पूरे कल्प में हो नहीं सकती। हो सकती है? अभी जो आपके अंदर जो समझ है, शक्ति है, वो क्या पूरे कल्प में कभी भी होगी? द्वापर युग में होगी क्या? <laughs> उतनी तो नहीं होगी। तो बाबा कहते हैं कि ऐसी शक्तिशाली स्थिति में तुम बच्चे हो कि इस समय पर कोई भी बात तुम्हारे दायरे से बड़ी नहीं है, है ना। तुम बाप के साथ खड़े हो तो बात अभी बहुत छोटी है, लेकिन हमें जो पहली चीज़ है ना, उस शौक से बचना है। और अगर आप आज अपने आप से एक प्रश्न पूछना कि जितनी भी बातें जिनको आप कह रहे हो ना कि ये बात बड़ी है, ये बात मुश्किल है, ये विघ्न है, ये समस्या है, आज दिल से अपने आप से एक प्रश्न पूछना, क्या आपको सचमुच उस बात को पार करने की समझ और शक्ति नहीं है?
अगर आप चाहें तो क्या आप उस बात को पार करने की समझ और शक्ति नहीं रखते हैं? कौन-कौन समझते हैं हमारे पास हर बात को पार करने की समझ और शक्ति है? है कि नहीं? हाथ उठाओ कि नहीं है। <laughs> हर बात पार करने की हमारे पास समझ और शक्ति है, लेकिन पार क्यों नहीं होती बताओ? क्योंकि हम पार करना नहीं चाह रहे, हम अभी भी क्या क्यों में फंसे है ना। जो व्यक्ति पास्ट को परिवर्तन करना चाहता है ना, वो प्रेजेंट में सल्यूशन नहीं निकालता है ना। आप तो न्याय करने में लगे, वो गलत हुआ, अरे गलत तो हो गया ना <laughs> अभी उसको पार करना है। उन्होंने गलत किया है ना, ये बीमारी नहीं आनी चाहिए थी, अरे अब तो आ गई ना, अब इसको पार करना है। और अगर एक ब्राह्मण आत्मा ठान ले, अपना मन बना ले ना कि मुझे अब बस इस बात को पार करना है, मुझे परिस्थिति के क्या क्यों में नहीं जाना, मुझे पार करना है, तो सर्वशक्तिवान की संतान के लिए ऐसी कोई बात ही नहीं जो पार नहीं कर सकता। ये मेरा निजी अनुभव है अपने साथ भी, और जिन ब्राह्मणों के जीवन को मैंने क्लोजली देखा है उनके साथ भी, कि ब्राह्मण जीवन में ऐसी कोई बात ही नहीं है जो आप पार कर नहीं सकते अगर आप करना चाहते हैं तो। इवन संस्कार भी अगर आप परिवर्तन करना चाहते हैं तो ऐसा कोई संस्कार नहीं जो आप बदल नहीं सकते। आप अपने दिल से पूछना, कुछ संस्कारों को आपने खुद छिपा कर रखा हुआ है कि इसको नहीं बदलेंगे <laughs> है ना, क्योंकि कहीं ना कहीं वो रावण का लॉजिक चलता रहता है कि ये विकार, ये संस्कार जो है ये ज़रूरी है। वरना अगर आत्मा चाहे तो सर्वशक्तिवान की संतान ऐसी कोई बात नहीं जो परिवर्तन ना कर सके, ऐसी कोई परिस्थिति नहीं जिसको पार ना कर सके, है ना। बस एक दृढ़ निश्चय किया और वो पार हो जाती है। पार कहाँ करना होता है? यहाँ, है ना। आपने सोच लिया कि बड़ी बात नहीं तो बड़ी बात नहीं, वो तो अपने समय से आई है, अपने समय से चली जाएगी। आपको करना क्या है? आपको बस धीरज रखना है, बाबा की याद में रहना है और वो अपने आप पार हो जाएगी। लेकिन ये जो वर्तमान का समय कि मैं कौन हूँ और मेरा साथी कौन है और बाप जिसका साथी है वो बात में कैसे फंस सकता, ये आपको याद दिलाना है खुद को। और तीसरा काल क्या है? भविष्य काल, है ना। हमेशा याद रखो मुझे क्या बनना है, मेरा लक्ष्य क्या है।
ना। मेरा लक्ष्य तो पवित्र बन विश्व की राजा ही लेना है ना, या मेरा लक्ष्य छोटी-छोटी बातों में फंसकर अपनी राजा ही गंवाना है। तो जब आप अपने लक्ष्य को याद रखेंगे ना, तो हर परिस्थिति को पार कर आप विघ्न जीत बनेंगे। जैसे मान लीजिए कि कोई बात है, पुरानी कोई बात है, जो कहते रहते हैं ना, बुद्धि से छूटती नहीं है, याद आती रहती है या हमारे दिल से निकलती नहीं है, लेकिन आप अपने आप को पूछो कि आपको बाबा के साथ साफ स्वच्छ होकर वापस जाना है या आपको इस बात के साथ अंतमते सोगति को पाना है और अपने भविष्य को बिगाड़ना है। तो अगर ये प्रश्न अपने को पूछेंगे तो बहुत क्लियर हो जाएगा कि आप क्या चाहते हैं और जो आप चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। तो बाबा हमें कहते हैं हम त्रिकालदर्शी हैं। मुझे याद है एक माता कोर्स करने आई, तो कोर्स के बाद एकदम से ना ज्ञान में चलने लगी और बहुत लगन से योग में भी आती, मुरली में भी आती। तो मैंने एक दिन उसको पूछा कि आपको क्या बात अच्छी लगी, तो आपको कौन सी पॉइंट ज्ञान की समझ में आई जो आपको इतनी अच्छी लगन लगी, कभी एब्सेंट नहीं करती, बहुत रेगुलर पंक्चुअल रहती। तो मुझे उसने बहुत अच्छी बात कही, कहती है कि जो मेरे युगल है ना अभी मुझे अच्छे नहीं लगते <laughs> और मैंने समझ लिया है कि अगर अभी इनके चक्कर में रही ना तो ये अगले जन्म में भी आएंगे, <laughs> तो मुझे ये कार्मिक अकाउंट ख़त्म करना है। अब मैंने सोच लिया है कि मुझे इतना ज्ञान स्वरूप योगी बनना है कि ये कुछ भी करें, कैसे भी रहें, मुझे आत्मा के बारे में संकल्प चलाना ही नहीं है, <laughs> मुझे सिर्फ बाबा को याद करना है और मुझे ये कार्मिक अकाउंट अपने फ्यूचर में लेके नहीं जाना है। तो फिर मैंने उनको कहा कि बस यही बात है। तो कहती नहीं दीदी, वरना ये भी नहीं है कि मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि युगल ठीक नहीं है, पर अपने संस्कार भी तो मोह के आदि आदि हैं जिनके कारण ये अवस्था आज बनी है। तो मुझे ऐसा कोई संस्कार अपने अंदर नहीं रखना जो इस प्रकार की रिलेशनशिप्स को अट्रैक्ट करे और इस प्रकार की कॉम्प्लिकेशन लाइफ में लाए। तो मुझे अपना संस्कार परिवर्तन करना है। अब मैं सचमुच नहीं सोचती वो ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, अब मेरा एक ही फोकस है कि मुझे बाबा का बनकर श्रीमत पर चलकर अपना भविष्य बनाना है। तो बाबा हमें कहते हैं इस प्रकार अगर त्रिकालदर्शी होकर चलते हैं तो सर्वशक्तियाँ हमारा साथ देती हैं, हर परिस्थिति हम पार करते हैं। और जैसे जैसे हम पार करते हैं तो क्या होता है, कार्मिक अकाउंट सेटल होते जाते, जो भी हिसाब किताब है वो धीरे धीरे चुक्त होकर सेटल हो जाते। तो ये पहली पॉइंट जो बाबा आज हमें समझाते हैं। फिर बाबा हमें कहते हैं एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकालना नहीं है।
है ना। दो कान मिले हैं तो अच्छा उपयोग करते हैं ना उसका, कि एक कान से सुनते हैं दूसरे कान से निकाल देते हैं। आप देखो, मैंने ज्ञान मार्ग में एक चीज़ फील की है, हम तिरसठ जन्मों तक, है ना, हम तिरसठ जन्मों तक हमने क्या किया, हमने सिर्फ सुना और किया कुछ नहीं। भक्ति मार्ग में क्या करना होता है, शास्त्र सुना, है ना, कथा सुनी, कीर्तन सुना, सुना और किया कुछ नहीं। और सुनना ही हमें लगता था, क्योंकि क्या समझते थे कि सुनने से ही पार हो जाएंगे, सुनने से ही तर जाएंगे। तो आप सोचो कि तिरसठ जन्म हमने जानने के आगे कुछ नहीं किया, मतलब जानना भी उसको नहीं कहेंगे क्योंकि वो तो अयथार्थ था, लेकिन बाबा कहते हैं जो तीन सीढ़ियां हैं ना, जानना, मानना और चलना, तो हमने तिरसठ जन्म सिर्फ एक ही संस्कार बनाया है, सुनने का, चलने का कोई संस्कार नहीं है। इसीलिए जब हम बाबा के पास भी आते हैं ना, तो हमें लगता है सुन लिया, समझ लिया, हो गया, है ना। हमें ये पता ही नहीं चलता कि हम जो सुन रहे हैं, जान रहे हैं, मान रहे हैं और जो कर रहे हैं उसमें अंतर है, क्योंकि वो तो तिरसठ जन्म, वो जो ओम है, आचरण, उच्चारण और मन, वो तो एक था ही नहीं ना, उसमें तो जानने मानने चलने में कोई इंटीग्रेशन था ही नहीं। तो इसलिए जब हम बाबा के पास पे आते हैं तो कई बार ज्ञान सुनते हैं ना, तो हमें लगता है हम तो सब कुछ जान गए, हम ज्ञानी हो गए, है ना। लेकिन हमें वो नज़र भी नहीं आता कि जो हम जानते हैं वो कर भी रहे हैं या सिर्फ जानने में ही खुश हो जाते हैं, है ना। मैं आपको उसमें एक बात बताती हूँ। एक बहन आती थी सेंटर पर, तो पहले दिन से जो भी उसको सुनाया ना, आत्मा, बाबा, सृष्टि चक्र, कभी उसको कोई बात पे ऑब्जेक्शन नहीं हुआ, <laughs> कोई क्वेश्चन नहीं हुआ। हर बात में कहती हाँ दीदी ये बात कितनी राइट है ना, मैं तो हमेशा सोचती थी लेकिन आज मुझे उत्तर मिला। हर बात में ऐसे कहती और इतनी खुशी खुशी उसने ज्ञान सुना। रोज़ ज्ञान सुनने के लिए भाग भाग के भी आती, लेकिन आती कब? दोपहर के समय, है ना, क्योंकि सो के उठती थी दस बजे, ठीक है, और बहुत खुशी से ज्ञान सुनती। और छः महीने तक उसको ये बात रियलाइज़ भी नहीं हो रही थी कि मैं इतना ज्ञान सुन रही हूँ, अमृत वेले के महत्व पर इतनी मुरली चल रही है, लेकिन मैं दस बजे सो के उठ रही हूँ और मुझे जल्दी उठना चाहिए, है ना। छः महीने के बाद मैंने उसको कहा कि आप इतना ज्ञान सुन रहे हो, आपको इतना अच्छा भी लग रहा है, थोड़ा सा आपको जल्दी नहीं उठना चाहिए। तो मुझे कहते हाँ मुझे भी फील तो हो रहा है, लेकिन ना बहुत मुश्किल है वो। <laughs> तो आप सोचो कि ज्ञान के साथ ओके है, इंटेलेक्चुअली पूरा ज्ञान बुद्धि में जा रहा है, लेकिन धारणा में ज़ीरो। और कभी-कभी जब हम देखते हैं तो हमें लगता है कि जब कोई आत्मा ज्ञान सुनती है, समझती है, तो हमें लगता है धारण करना क्या बड़ी बात है, लेकिन सालों दर साल, ये तो चलो छः महीने के बात है, कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन सालों दर साल बच्चे चलते हुए भी बाबा कहते हैं एक कान से सुनते रहते हैं, दूसरे कान से निकालते रहते हैं, क्योंकि भक्ति की इतनी जो टेव पड़ी है, आदत पड़ी है, वो ये है कि बस सुनना ही बहुत है, है ना, करने की तो कोई बात ही नहीं है। लेकिन बाबा हमें कहते हैं अब तुम्हें तीन बातों का चिंतन करना है, फ़ायदा, नुकसान और इज्जत, है ना। बाबा कहते हैं तीन बातों की चिंता करो, फ़ायदा, नुकसान और इज्जत। बाबा कहते हैं जब भी हम विकारों के अधीन कर्म करते हैं तो हमारी इज्जत खोती है, है ना। मनुष्य देखो दुनिया में ये तीन शब्द मनुष्य को कितने प्यारे हैं ना, फ़ायदा, नुकसान और इज्जत। सारे समय क्या कहते हैं, नुकसान नहीं होना चाहिए, फ़ायदा होना चाहिए, इज्जत नहीं जानी चाहिए। लेकिन बाबा हमें कहते हैं अगर बेहद में देखो तो फ़ायदा, नुकसान और इज्जत तीनों का कनेक्शन कर्मों से है। और जब भी हम रावण मत पर कर्म करते हैं तो नुकसान होता है, इज्जत जाती है। बाबा हमें एक बार एक मुरली में बहुत अच्छी बात कह रहे थे कि मनुष्य इज्जत की इतनी परवाह करता है, लेकिन रावण ने तो 2500 वर्ष में मनुष्य की इज्जत बिल्कुल ही ख़त्म कर दी, है ना। मनुष्य की इज्जत एक कौड़ी की भी नहीं छोड़ी, क्योंकि आत्मा ने जैसे जैसे अपने विकारों के वश कर्म किए तो आत्मा का स्वमान कैसा हो गया, आत्मा का स्वमान तो ज़ीरो हो गया। इसीलिए तो आज हर एक को देह अभिमान का इतना सहारा लेना पड़ता है। देह अभिमान की चादर हम क्यों ओढ़ कर रखते हैं? हाँ, क्यों ओढ़ कर रखते हैं? क्योंकि स्वमान नहीं है। मैं आपको इसमें एक बात बताती हूँ। एक माता जब ज्ञान में चली ना, तो सिंप्लिसिटी का ज्ञान सुना कि हमारा पहनना खाना सब साधारण होना चाहिए। तो उसने क्या किया, एक शादी थी, तो शादी जो थी वो बहुत, अब फैमिली जो है उनकी है वो पैसे वालों की फैमिली है, तो सभी शादी में बहुत अच्छा अच्छा पहन कर आए और वो एकदम सिंपल सा सूट पहनकर चली गई, है ना। और फिर पहनकर तो चली गई, लेकिन पूरी शादी में सब लोग उसी को देख रहे थे, क्योंकि है ना हर एक की दृष्टि क्या होती है आजकल, देह अभिमान की दृष्टि है। तो जब वापस आई ना तो वॉमिटिंग की <laughs> और आकर उसका इतना हेडेक हुआ और इतनी तबीयत ख़राब हो गई। फिर उसने मुझे फ़ोन किया और मुझे कहती सबने बहुत नेगेटिव एनर्जी दी दी थी मुझे, और सब लोग मुझे ऐसे घूर घूर के देख रहे थे और मुझे बहुत अनकंफर्टेबल लगा और मेरा हेडेक होने लगा, मुझे वॉमिट भी हो गया। तो लेकिन मैं तो श्रीमत का पालन कर रही हूँ, तो मैंने कहा कि श्रीमत का पालन तो हम कर रहे हैं, लेकिन अगर स्वमान नहीं है तो आप देह अभिमान की चादर को छोड़ नहीं सकते, है ना। क्योंकि ये जो दिखावा है ना, बड़ा मकान, बड़ी दुकान, पहनना ओढ़ना, खाना पहन चलना, गाड़ी वाड़ी, ये सब पोजीशन, पद, प्रॉपर्टी क्यों मनुष्य करता है? ताकि दूसरे उसको सम्मान से देखें। जब स्वमान नहीं है तो दूसरे का सम्मान लेने के लिए हमें इतनी मेहनत करनी पड़ती है। अब आपने क्या किया, स्वमान बिल्ड नहीं किया, पहले पहले ही वो देह अभिमान को छोड़ने की कोशिश की। लेकिन जैसे किसी को टांग नहीं है और वो बैसाखी भी छोड़ दे तो गिर जाएगा ना, तो ऐसा हाल हुआ है। तो बाबा हमें ये बात समझाते हैं कि रावण हमारी इज्जत को इतना ख़त्म कर देते, इज्जत माना स्वमान को इतना ख़त्म कर देते कि हर आत्मा को देह अभिमान का सहारा लेना पड़ता है, है ना। मैं कैसा दिखता हूँ, कैसा पहनता हूँ, कहाँ रहता हूँ, ये सारी बातें हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है आज, क्योंकि वो दूसरे का सम्मान हमारे लिए तय करती है। और जहाँ स्वमान नहीं होता, देह अभिमान होता है, वहाँ हम सम्मान के भिखारी बन जाते हैं। अगर सम्मान नहीं मिला तो हमारे ऐसे हेडेक होगा, तबीयत <laughs> खराब हो जाएगी, सब कुछ हो जाएगा। तो बाबा हमें कहते हैं कि अब तुम्हें फ़ायदा, नुकसान और इज्जत की चिंता करनी है और अब तुम्हें स्वमान को बिल्ड करना है। और स्वमान कैसे आएगा? जब हम निर्विकारी बनेंगे।
जितना हम विकारों के अधीन कर्म करते हैं ना, उतना हमारी इज्जत खत्म होती है, उतना नुकसान होता है, आत्मा खाली होती जाती है और फिर उतना ही हमें बैसाखी का सहारा लेना पड़ता है। इसीलिए अब हमें अपने लिए सोचना है कि मुझे अपना खाना फुल कर कर सतयुग जाना है। और बाबा कहते हैं ऐसे भी बच्चे हैं जो बहुत पुराने हो गए हैं लेकिन अभी भी काम विकार की चोट खाते हैं, है ना। क्यों खाते हैं? क्योंकि अभी भी अपना फ़ायदा, नुकसान और इज़्ज़त समझ में नहीं आ रही है। और अगर किसी को दुनिया के रूप से आप देखो, जैसे दुनिया में भी आज आप देखो बेअक्ली की निशानी क्या होती है, जिस सिगरेट के पैकेट पे लिखा है कि इसको पीने से बीमार होंगे, रोगी होंगे, मनुष्य उसको पी के वार्निंग देख के भी पीता है, है ना। तो आप सोचो कि अगर जिस चीज़ में नुकसान है, मालूम है, वो भी करते हैं तो फिर उसको कोई बचा नहीं सकता ना। तो बाबा कहते हैं ऐसे ही हमें भी, अब बाबा ज्ञान तो दे रहे हैं, समझ तो दे रहे हैं, लेकिन हर एक को अपने फ़ायदे, नुकसान और इज़्ज़त की परवाह खुद करनी पड़ेगी। अगर इतना ज्ञान सुनकर, इतनी मुरली सुनकर, इतनी पालना लेकर भी पतित कर्म करते रहें तो फिर बाबा इसमें क्या करेंगे? फिर तो अंत में भी सज़ाएं खाएंगे, धर्मराजपुरी में भी बेइज्जत होना पड़ेगा। तो इसलिए बाबा कहते एक कान से सुनकर दूसरे से निकालना नहीं है, हमें अभी धारणा करनी है, हमें अपनी ओना अपने आप रखना है कि मैं योगी बनूं, पवित्र बनूं, सेवाधारी बनूं। बाबा ने आज कितना अच्छा समझाया कि सेवा किए बिना देह अभिमान खत्म नहीं होगा, है ना। घर बैठे बैठे, है ना, अगर योग करते रहें, मुरली सुनते रहें सिर्फ, तो देह अभिमान खत्म नहीं होगा, सेवा करनी पड़ेगी, है ना। सेवा किससे होती है? तन, मन और धन से। देह अभिमान में तन, मन, धन कहाँ लगा रहता है? देह और देह के संबंधों में, है ना। और देह अभिमान माना मैं और मेरा, और मैं और मेरे में ही तन मन धन लग रहा है, तो देह अभिमान खत्म कैसे होगा? देह अभिमान तो तब खत्म होगा ना जब ये मैं और मेरा तेरा बनेंगे, जब सब कुछ सेवा में सफल होगा। तो बाबा कहते हैं अगर सेवा में नहीं लगता तो भले हम सोच रहे हैं कि हम पवित्र बन रहे हैं, योगी बन रहे हैं, पर बन कुछ भी नहीं रहे। तो बाबा इसीलिए हमें कहते हैं कि अब अपनी इज्जत की, अपने फ़ायदे नुकसान की परवाह खुद करनी है और सेवाधारी बनना है, देही अभिमानी बनना है, योगी बनना है, तब जाकर विकर्मों से छूटेंगे।
सब कुछ समझते, इंटेलेक्चुअली ज्ञान पूरा है, है ना, ज्ञान का अभिमान भी पूरा है, लेकिन जब कर्मों में आते हैं तो वही टाइम वेस्ट, वही व्यर्थ और विस्तार और विकार के कर्म क्यों होते हैं? क्योंकि शक्ति नहीं है। और शक्ति भरेगी जब सेवा करेंगे और जब देही अभिमानी बनने का पुरुषार्थ करेंगे। अगर बैठते ही नहीं याद में, है ना, सिर्फ सोचते हैं चलते फिरते योग कर लेंगे, तो उससे विकर्म विनाश नहीं होंगे। तो ये सारी बातें बाबा आज हमें बहुत अच्छे से समझा रहे हैं, सभी इसको, है ना, ध्यान देना। ओम शांति।